सो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने एंड्रॉइड फोन में iPhone 14 Pro Max को इंस्टॉल कर सकते हो। यानी दोस्तों आप अपने एंड्रॉइड फोन को फुल्ली कस्टमाइज करके आईफोन में कन्वर्ट कर सकते हो। आप यहां पर देख सकते हो मैंने अपने फोन को एंड्रॉइड फोन से आईफोन में कन्वर्ट कर रखा है। ये जो मेरा फोन है ये Realme का फोन है, ठीक है। लेकिन दोस्तों आप यहां पर देखोगे तो आपको जो भी फीचर्स मिलेंगे वो iPhone 14 Pro Max का मिलेगा, क्योंकि दोस्तों iPhone 14 Pro Max अभी कुछ दिन पहले लॉन्च हुआ है, जिसमें काफी अच्छे अच्छे फीचर्स दिए गए हैं, ठीक है। मैं आपको एक नया फीचर दिखाता हूं। जैसे हम एक मैसेज करते हैं तो यहां पर हमने एक मैसेज कर दिया, ठीक है। अब दोस्तों आप यहां पर देखोगे ऊपर आपको एक नोटिफिकेशन शो होगा। ये iPhone 14 Pro Max का नया फीचर है। इस तरह दोस्तों आपको नोटिफिकेशन शो होगा। जब भी आपके पास कोई भी मैसेज आएगा, कॉल आएगा, नोटिफिकेशन आएगा, दोस्तों आपको यहां पर नोटिफिकेशन शो होता है, जो कि देखने में काफी ज्यादा स्टाइलिश लगता है। हम फिर से एक मैसेज करते हैं तो यहां पर हमने मैसेज किया, आप देख सकते हो नोटिफिकेशन आ रहा है, जो कि देखने में काफी ज्यादा स्टाइलिश लग रहा है। इस तरह गाइस आप अपने एंड्रॉइड फोन को फुल्ली iPhone 14 Pro Max में कन्वर्ट कर सकते हो। आपको यहां पर जो भी फीचर मिलेंगे सभी आईफोन के मिलेंगे। जैसे आप यहां पर ये कंट्रोल सेंटर देख सकते हो, जो कि देखने में काफी ज्यादा स्टाइलिश लग रहा है। इसके साथ में अगर आप डायलर को ओपन करोगे तो दोस्तों आपको यहां पर iOS का डायलर देखने को मिलेगा, जिससे आप नंबर डायल करके कॉल लगा सकते हो, ठीक है। इसके साथ में दोस्तों आपको यहां पर जितने भी फीचर्स मिलेंगे सभी iPhone 14 Pro Max का मिलेगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप अपने एंड्रॉइड फोन को फुल्ली आईफोन में कन्वर्ट कर सकते हो। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, मजेदार है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को पूरा जरूर देखेगा और गाइस अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अब आपको सबसे पहले अपने फोन में कुछ एप्लीकेशन इंस्टॉल करने हैं, ठीक है। आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है, आपको जाना है प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहां पर सबसे पहले सर्च करना है एज मास्क। आपको यहां से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। तो ऑलरेडी मैंने इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर रखा है। आपको सिंपली इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। जब आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके ओपन करोगे तो दोस्तों आपको यहां पर कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। दोस्तों अब आप वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखना, ठीक है, क्योंकि जो सेटअप है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। तो अगर आप वीडियो को पूरा ध्यान से नहीं देखोगे दोस्तों आप सेटअप नहीं कर पाओगे, ठीक है। आपको परमिशन को अलाउ करना है। अब आपको यहां पर फर्स्ट नंबर पर एक ऑप्शन मिलेगा apps that can appear on top, आपको इस पर क्लिक करना है। आपको तीन परमिशन अलाउ करने हैं, ठीक है। आपको यहां से एज मास्क को इनेबल करना है, आपको बैक आना है, फिर से आपको नोटिफिकेशन एक्सेस पर क्लिक करना है, आपको परमिशन को अलाउ कर देना है। अब आपको बैक आना है, एसेसिबिलिटी वाले परमिशन को आपको अलाउ कर देना है।
तो दोस्तों हमने सभी परमिशन को अलाउ कर दिया, ठीक है। अब आपको यहां पर कुछ इस तरह का यूजर इंटरफेस मिलेगा। दोस्तों आपको काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे। आपको सिंपली एक ऑप्शन मिलेगा मैसेज का, आपको इस पर क्लिक करना है। आपको एक आध ऐड देखने को मिलेंगे जिनको आपको कट कर देना है। अब दोस्तों आपको यहां पर काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे, ठीक है। आपको रिपल स्टाइल 2 को यहां से बंद कर देना है। आप देख सकते हो यहां पर ये इनेबल है, आपको इसको बंद करना है। आपको यहां पर एक ऑप्शन मिलेगा सैमसंग मैसेज स्टाइल, आपको इसको ऑन करना है, ठीक है। अब दोस्तों आपको यहां पर एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग का, आपको सेटिंग पर क्लिक करना है। अब आपको इसमें काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे, ठीक है। दोस्तों जो सेटिंग मैं आपको बताऊंगा आपको वही एक्टिवेट करना है, ठीक है। आपको यहां पर एक ऑप्शन मिलेगा शो 2 लाइंस, आपको इसको इनेबल करना है, ठीक है। अब दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करना है, नीचे आपको काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे। दोस्तों आपको लास्ट में एक ऑप्शन मिलेगा मार्जिन, आपको इसको इनेबल करना है, ठीक है। अब दोस्तों आपको इसको अपने हिसाब से एडजस्ट करना है ऊपर नीचे, ठीक है। आपको इस तरह ऊपर कर देना है, नीचे कर देना है, आपको अपने स्क्रीन के हिसाब से इसको एडजस्ट करना है, ठीक है। तो यहां पर हमने इसको नीचे कर दिया है, थोड़ा सा और ऊपर कर लेते हैं। तो इसको हमने यहां पर सेट कर दिया, ठीक है। अब आप इसके ड्यूरेशन को सेट कर सकते हो कि जब भी आपके पास कोई भी नोटिफिकेशन आएगा, ठीक है, तो ये कितने टाइम तक शो होना चाहिए। आप यहां पर 5 सेकेंड, 10 सेकेंड, 8 सेकेंड कर सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। जितना सेकंड आप सेट करोगे उतने सेकंड तक यहां पर ये शो होगा। इसके साइज को आप छोटा कर सकते हो, बड़ा कर सकते हो, ठीक है। तो यहां पर हमने इसके साइज को छोटा कर दिया है। आप इस तरह इसके साइज को एडजस्ट कर सकते हो, बड़ा कर सकते हो। तो हमने इसको 2 पर रखा है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह आपको इसका सेटअप करना है, ठीक है। इसका जो सेटअप है वो कंप्लीट हो चुका है। आपको इसके कलर को थोड़ा सा चेंज करना है। बैकग्राउंड कलर पर आपको क्लिक करना है, बैकग्राउंड कलर को चेंज करना है, आपको ब्लैक करना है, ठीक है। क्योंकि iPhone 14 Pro Max में जो शो होता है वो ब्लैक कलर शो होता है। आपको ब्लैक इस तरह कर देना है, ब्लैक पर क्लिक करना है, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हो कलर ब्लैक हो चुका है। अब आपको यहां पर एक ऑप्शन मिलेगा मैसेज कलर, आपको इस पर क्लिक करना है, इसको आपको व्हाइट कर देना है, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हो हमने इसको व्हाइट कर दिया है। तो दोस्तों इसका जो सेटअप है पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। अब आपको बैक आ जाना है, इस एप्लीकेशन को बंद कर देना है, ठीक है। इसमें जो सेटअप था वो पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है। अब आपको अपने फोन में कुछ और एप्लीकेशन इंस्टॉल करने।
यहां पर आपको सर्च करना है I call screen. आपको यहां से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। इसके बाद आपको एक और एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है, आपको सर्च करना है iOS। आपको यहां से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। तो इन दोनों एप्लीकेशन को मैंने इंस्टॉल कर रखा है। तो चलिए मैं आपको इसके सेटअप के बारे में बताता हूं। आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके ओपन करना है। जब आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके ओपन करोगे तो आपको यहां पर थोड़ा सा वेट करना होगा। आपको यहां पर कुछ इस तरह का यूजर इंटरफेस मिलेगा। इसके बाद आपको गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है, परमिशन को अलाउ कर देना है, फिर से आपको एग्री करना है, इसके परमिशन को अलाउ कर देना है, आपको फिर से एग्री करना है, फिर से परमिशन को अलाउ करना है। अब आपको यहां पर एक ऑप्शन मिलेगा गेट स्टार्टेड, आपको इस पर क्लिक करना है। अब आपको थोड़ा सा वेट करना होगा, ठीक है। आपको क्रिएट पर क्लिक करना है, कैंसल। अब आपको दोस्तों इस एप्लीकेशन को डिफॉल्ट पर सेट करना है, ठीक है। अगर आप इसको डिफॉल्ट पर सेट नहीं करोगे तो ये एप्लीकेशन अच्छे से रन नहीं करेगा, वर्क नहीं करेगा, ठीक है। तो इसलिए आपको इस एप्लीकेशन को डिफॉल्ट पर सेट कर देना है। अब दोस्तों आपको यहां पर और भी सेटअप करने होंगे। आप देख सकते हो हमारा फोन पूरी तरह से आईफोन में कन्वर्ट हो चुका है। आपको वॉलपेपर को फिर से चेंज करना है। आपको सिंपली गैलरी को ओपन करना है, सेम उसी वॉलपेपर को सेट कर देना है। दोस्तों अब आप यहां पर देख सकते हो हमारा फोन पूरी तरह से आईफोन में कन्वर्ट हो चुका है, ठीक है। अब यहां पर आपको कुछ चीजें एक्टिवेट करनी है, जैसे आपको यहां पर विजेट्स ऐड करने होंगे। यहां पर आपको कुछ विजेट्स ऐड करने हैं। सिंपली आपको एडिट पर क्लिक करना है, इसके बाद आपको प्लस पर क्लिक करना है। आपको यहां से इस तरह विजेट्स को ऐड करना है, ठीक है। दोस्तों अब आपको एक इंपॉर्टेंट सेटिंग करना है, आपको डायलर को यहां पर सेट करना है, ठीक है। सबसे पहले आपको यहां से इसको रिमूव करना है, आपको एडिट होम स्क्रीन करना है, आपको इसको यहां पर सेट करना है, ठीक है। अब आपको डायलर को यहां पर लाना है। इस तरह दोस्तों आपको होम स्क्रीन को कस्टमाइज कर लेना है, ठीक है। अब आपको डायलर को ओपन करना है।
इसके बाद आपको परमिशन को अलाउ करना है, इसको डिफॉल्ट पर सेट करना है, सेट एज डिफॉल्ट, परमिशन को अलाउ करना है, ठीक है। तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हो हमारे फ़ोन में iOS का डायलर भी आ चुका है। जब आप इसको ओपन करोगे दोस्तों आपको iOS का डायलर देखने को मिलेगा, ठीक है। इस तरह आप इस डायलर को यूज कर सकते हो। तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हो हमारा फ़ोन पूरी तरह से आईफोन में कन्वर्ट हो चुका है, ठीक है। यहां पर आपको जो भी फीचर मिलेंगे सभी आईफोन के मिलेंगे। अब यार एक चीज़ बचा हुआ है, ठीक है, मैं आपको बताता हूं कि वो क्या है। दोस्तों आईफोन में ये जो जिस्टर्स होते हैं ये शो नहीं होते हैं, ठीक है, स्वाइप अप जिस्टर होता है। तो सिंपली आपको इसको चेंज करना है, रिप्लेस करना है। आपको फ़ोन के सेटिंग में जाना है। फ़ोन के सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा कन्वीनियंस टूल्स, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको नेविगेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा swipe up gestures from both side, आपको इस पर टिक करना है। अब दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो जो जिस्टर्स थे वो हाइड हो चुके हैं, स्वाइप अप जिस्टर आ चुका है। आप इस तरह स्लाइड करोगे बैक होता चला जाएगा, ठीक है। दोस्तों इस तरह आप स्वाइप करके अपने फ़ोन को ऑपरेट कर सकते हो, चला सकते हो। तो यार इस तरह आप बहुत ही आसानी से अपने एंड्रॉयड फ़ोन को फुल्ली कस्टमाइज कर सकते हो, iPhone 14 Pro Max में कन्वर्ट कर सकते हो। अब हम एक मैसेज करते हैं, तो यहां पर हमने मैसेज कर दिया, ठीक है। अब आप यहां पर देख सकते हो ऊपर हमारा नोटिफिकेशन शो हो रहा है, जो कि देखने में काफी ज्यादा स्टाइलिश लग रहा है। सेम इसी तरह गाइज आप भी अपने एंड्रॉयड फोन को आईफोन में कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दो यार, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियोस बनाता रहता हूं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।